नमस्कार साथियों, आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि diksha online training है, उसमें फर्स्ट नंबर जो कि सभी शिक्षकों के लिए करना अनिवार्य है, उसके आंसर की यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे पहले नए कार्मिक अपना दीक्षा पर रजिस्ट्रेशन करें और उसके बाद में अपनी शाला दर्पण स्टाफ आईडी के माध्यम से इसको आप लॉगिन करें। और ये आपको लिंक है, ये ट्रेनिंगों के लिंक है जो कि पांच लिंक आपके सामने नज़र आ रहे होंगे। ये पांचों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और Telegram group Vikram math sir Ganipur पर भी आपको मिल जाएंगे। इनमें सबसे पहले जो आपकी फर्स्ट ट्रेनिंग है जो सभी शिक्षकों को करना अनिवार्य है, वो है प्रशिक्षकों हेतु बेसिक सर्टिफिकेट कोर्स। ये सबसे पहले ये है और इसी की हम आंसर की इसके अंदर देखेंगे। इसमें आपको 14 प्लस प्रश्नों को आपको राइट करना है, तभी जा कर के आपका सर्टिफिकेट इशू होगा। अब यहाँ पर देखते हैं पहला जो आपका प्रश्न है वो आप देखते चलें। फर्स्ट है प्रशिक्षकों शिक्षक प्रशिक्षण क्यों आवश्यक है? तो ये आवश्यक है शिक्षण कौशल बढ़ाने के लिए। मैं यहाँ पर सीधा आपको आंसर दे रहा हूँ ताकि आप यहाँ पर टिक के सीधा आपका समय खराब नहीं हो और सीधा आप आंसर देते चलें। सेकंड नंबर का जो प्रश्न है आपका, प्रशिक्षकों के हेतु ये टोटल 20 प्रश्न है और 6 प्रश्न इससे पहले आएंगे, वो भी आपको इसी के अंदर मिल जाएंगे। प्रशिक्षणों के अंतर्गत नहीं आता, जो इसके अंतर्गत नहीं आता है वो यहाँ पर है नए ज्ञान को प्रदान करने की तलाश। नए ज्ञान को प्रदान करने की तलाश प्रशिक्षण के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट प्रश्न है भूमिका निर्वहन विधि के प्रयोग विशेष रूप से प्रशिक्षण संस्थानों में किया जाता है, इसका संबंध है तो इसका संबंध होता है ज्ञानात्मक एवं सामाजिक कौशलों से, डी आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है बड़े समूह को संबोधित करने के लिए कौन सी सबसे उचित विधि है? ये आपको छः नंबर वाले सिक्स प्रश्न है उनके अंतर्गत मिलेगा, तो वो विधि है आपकी व्याख्यान विधि। इसके अलावा नेक्स्ट है प्रशिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए किस तत्व का होना आवश्यक है? तो इसमें प्रशिक्षक के स्वयं के नमूने का शिक्षण का नमूना होना बहुत ही आवश्यक होता है ताकि शिक्षण पर प्रभावी जल्दी प्रभाव पड़े। इसके अलावा नेक्स्ट है यहाँ पर एक प्रश्न ये है, हमने जिस प्रकार से पहले अच्छे प्रशिक्षण के बारे में देखा, कोई प्रशिक्षण दो तरफा है, इसके लिए आपको आवश्यक बातें चिन्हित करनी है। तो प्रशिक्षण केवल वाचन करे, ये बिल्कुल रॉन्ग है। प्रशिक्षण सही उत्तर को पुनर्बल प्रदान करे, बिल्कुल सही है। संभागीय स्वतंत्र रूप से प्रश्न पूछने में सहभागिता राइट है। केवल उत्तर प्रदान करे, ये बिल्कुल गलत है। और लास्ट में प्रशिक्षण सत्र के समस्त गतिविधियां संभागियों से करवाएं, ये भी राइट है। तो इसका आ जाएगा दो, तीन और पाँच। इसको आप देख सकते हैं आगे, इसका जो आंसर है वो आपका आएगा दो, तीन, पाँच, राइट आंसर। नेक्स्ट है प्रशिक्षण को प्रभावी विधियों में शामिल है, प्रशिक्षण की प्रभावी विधियों में शामिल है तो वह है प्रदर्शनी विधि भी है इसके अंतर्गत और व्याख्यान विधि भी है, तो उपरोक्त दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है N F S T N E F 2020 में प्रशिक्षण की अवधि कितनी कही गई है? ये आपको ट्रेनिंग में सबसे पहले ही बता रखा है, 50 घंटे की अवधि की गई है। नेक्स्ट है वांछित परिणाम से प्राप्त किए जा सकते हैं, वांछित परिणाम से प्राप्त किए जा सकते हैं उद्देश्य परक परियोजना, इसका आएगा डी आंसर, उद्देश्य परक योजना वांछित परिणाम से प्राप्त किए जा सकते हैं। नेक्स्ट है सही विधि का चुनाव करने से तात्पर्य क्या है? तो सही विधि का इसमें सीधा आंसर आ जाएगा फोर्थ नंबर, परिस्थितियों के अनुसार अनुकूल विधि का आपको चयन करना, सही विधि का चुनाव करना होगा। नेक्स्ट है प्रशिक्षण में प्रभावी होने के कारणों का सम्मिलित, कारणों में सम्मिलित है, प्रभावी होने के लिए सम्मिलित में है वो है समूह चर्चा, यहाँ पर देख सकते हैं समूह चर्चा एवं अन्य विधियों का समावेश, ये सबसे प्रभावी होगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित निम्न में से कौन सा दक्ष प्रशिक्षक के गुण नहीं है? तो इसमें आएगा अंतर्मुखी, इसका गुण नहीं है, इसका आंसर आएगा अंतर्मुखी वाला। नेक्स्ट है प्रशिक्षण संप्रभावी नहीं होता, तो इसका जो है वो है संप्रभावी नहीं होता है, वो तब होता है जब विषय वस्तु तक ही वह क्या हो, सीमित होता हो। नेक्स्ट है प्रशिक्षक के रूप में आप विधियों का चयन करना चाहिए, तो ये आपको करना चाहिए संभागियों के स्तर के अनुसार, सत्र के अनुसार, तो इसमें भी उपरोक्त सभी आएगा। अगला है प्रशिक्षण के सत्र में समापन सत्र से पूर्व प्रशिक्षण के सत्र में आयोजन सफलतापूर्वक किया जाता है, उसके लिए द्योतक क्या हैं? तो इसके लिए जो हैं वो है द्योतक, फर्स्ट नंबर पे आएगा आपको 3 नंबर, ये 1 नंबर पे आ जाएगा सबसे पहले, पहले 1 नंबर 3, उसके बाद पूर्व परीक्षण, फिर रोचक गतिविधि, और उसके बाद में आएगा यहाँ पर तो पश्च ये सत्र समलेखन, और लास्ट में आएगा पश्च परीक्षण। तो सीधा मैं आपको आपको बताऊं तो ये आ जाएगा 3 नंबर सबसे पहले, फिर 2 नंबर, फिर 1 नंबर, फिर 5 नंबर, 2 3 2 4 1 5। नेक्स्ट है शिक्षण एवं प्रशिक्षण में अंतर नहीं, अंतर नहीं है, शिक्षण एवं प्रशिक्षण में अंतर नहीं है पूछा है, तो बाकी सारे अंतर हैं और नहीं वाले आपको आंसर देना है। तो इसमें आ जाएगा देखो ये अंतर नहीं है, तो शिक्षण में स्वयं करके सीखते हैं और प्रशिक्षण में सहायता सहायता से सीखते हैं, ये होता है। सतत प्रक्रिया है, ये समयबद्ध प्रक्रिया है, ये व्यापक सीमित। शिक्षण नवाचारपूर्ण होता है, प्रशिक्षण नवाचार विहीन होता है। ये लास्ट वाला आंसर गलत होगा, तो ये वाला ही राइट होगा। नेक्स्ट है, अभिलेखन में सम्मिलित नहीं किया जाता है, तो अभिलेखन में सम्मिलित नहीं किया जाता है, ये है प्रयोग प्रदर्शन। बाकी सारे अभिलेख होते हैं, पश्चिम में भी लिखना होता है, प्रतिवेदन में भी लिखना होता है, आकलन में भी लिखना होता है। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा प्रयोग प्रदर्शन। नेक्स्ट है, सत्र की समाप्ति पर फीडबैक लेने का सही तरीका कौन सा है? ट्रेनिंग आप कंप्लीट करोगे अच्छे से तो इसमें आपका आंसर पता लग जाएगा प्रश्नावली विधि के द्वारा। नेक्स्ट है, दक्ष प्रशिक्षक अपने उद्देश्यों में सफल कब माना जा सकता है? कब माना जा सकता है? इसके लिए है पूरा होने तक बैठे रहे नहीं, एकाग्र चित्र होकर प्रशिक्षण करे नहीं, व्यवहार में परिवर्तन दिखाई दे। बिल्कुल, जब संभागियों के व्यवहार में परिवर्तन दिखाई देता है तभी वह उद्देश्य पूर्वक सफल माना जाता है। नेक्स्ट एक प्रश्न ये भी था, बड़े समूह में संबोधित करने की सबसे उचित विधि है वाक्यात्मक विधि, ये पहली पढ़ ली है। इसके अलावा रमेश के अंतर्मुखी व्यवहार के प्रशिक्षक में भाई बहन, भाई भाई माता पिता पड़ोसी पड़ोसियों से मिलकर कारण पता लगाने का कारण पता केस स्टडी मेथड में लगाया जाता है। ठीक है साथियों, अब इसके बाद और है एक प्रश्न नेक्स्ट लास्ट है, प्रभावी योजना के घटक नहीं है, तो ये है भौतिक होता है, सामाजिक संसाधन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह अपने टोटल 19 प्रश्न राइट कर सकते हैं, जो कि आपको 14 प्रश्न प्लस राइट करने थे, और बाकी की आंसर की भी आपको बहुत जल्दी उपलब्ध हो जाएगी। ठीक है साथियों, जय हिंद, जय भारत।